इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dian P tablet दर्द निवारक दवा है। इसका उपयोग रूमेटॉइड गठिया, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलिटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी स्थितियों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग मांसपेशियों में दर्द, पीठ दर्द, दांत दर्द या कान और गले में दर्द को दूर करने के लिए भी किया जा सकता है। Dian P tablet को खाने के साथ ही लेना चाहिए। यह आपको पेट खराब होने से बचाएगा। आपको इसे अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार नियमित रूप से लेना चाहिए। अपने चिकित्सक द्वारा अनुशंसित से अधिक न लें या अधिक समय तक इसका उपयोग न करें। इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभावों में मतली, उल्टी, पेट दर्द, भूख न लगना, नाराज़गी और दस्त शामिल हैं। यदि इनमें से कोई भी दुष्प्रभाव आपको परेशान करता है या समय के साथ दूर नहीं होता है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। साइड इफ़ेक्ट को कम करने या रोकने के तरीकों में आपका डॉक्टर आपकी मदद कर सकता है। दवा हर किसी के लिए उपयुक्त नहीं हो सकती है। इसे लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको हृदय, गुर्दे, यकृत या पेट में अल्सर की कोई समस्या है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह आपके लिए सुरक्षित है, अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।